नमस्कार दोस्तों, भारत सरकार ने Bullet Train Pariyojna को आगे बढ़ाने के लिए तेजी से काम शुरू कर दिया है। इस परियोजना के तहत एक नई जनरेशन की ट्रेन शुरू की जाएगी जो अत्यंत तेज और सुरक्षित होगी। यह परियोजना देश के अंदर जुड़ा हुआ है और इसमें विभिन्न क्षेत्रों में काम करने वाले विभिन्न पदों की भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन मांगा गया है। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि NHRCL की ओर से देख सकते हैं national high speed rail corporation की ओर से वैकेंसी जो आई है, इसके बारे में हम लोग पूरी डिटेल जानने वाले हैं। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा Like कर दीजिएगा, चैनल को Subscribe कर लीजिए पल पल की अपडेट के लिए। पूरी जानकारी देखने के लिए दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे करियर सेक्शन पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं, करंट ओपनिंग पे क्लिक करेंगे तो आपको वैकेंसी नोटिस मिल जाएगी। देख सकते हैं यहाँ पे चार चार देख सकते हैं कौन कौन से पोस्ट है। यहाँ पे technician, S N T, junior engineer, S N T और असिस्टेंट मैनेजर सिविल और assistant manager planning, assistant manager HR और junior manager civil, junior manager electrical. तो इतने सारे पोस्ट पे वैकेंसी आई हुई है। हम सभी पोस्ट का एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वगैरह सारा कुछ देखेंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। और अगर, अगर अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो अच्छी अच्छी जानकारियों के लिए चैनल को Subscribe कर लीजिए। तो देख सकते हैं नोटिस भी प्रकाशित कर दी गई है national high speed rail corporation limited की ओर से चार दो हज़ार तेईस। तो दोस्तों ये जो परियोजना है, ये जो वैकेंसी है, ये रेल मंत्रालय की ओर से क्यों नहीं निकाला गया, रेल कॉरपोरेशन की तरफ से क्यों नहीं निकाला गया, तो इसके लिए देखिए नोटिस पहले ही जारी कर दिया गया है। देख सकते हैं national high speed rail corporation की ओर से रिक्ति सूचना जब प्रकाशित की गई थी उसमें बता दिया गया है, देख पा रहे होंगे कि NHRCL rail मंत्रालय और भाग लेने वाली राज्य सरकारों की एक संयुक्त क्षेत्र कंपनी है जिसे मुंबई अहमदाबाद के बीच प्रथम हाई स्पीड कॉरिडोर के निर्माण का काम सौंपा गया है। जैसा कि आपको पता ही है कि अभी तो रेल मंत्रालय का ज़्यादा करके प्राइवेट कर दिया गया है, तो इसी के अंतर्गत जो है NHRCL को दिया गया है ये अनुबंध के आधार पे, ताकि ये जो काम है वो जल्दी हो सके। तो NHRCL की नियमित अनुबंध आधार पर कंपनी में शामिल होने के लिए निम्नलिखित पदों हेतु आवेदन आमंत्रित किया गया है। मुंबई अहमदाबाद Bullet Train जो चलने वाली है उसी के परियोजना के अंतर्गत ये वैकेंसी निकाली गई है। तो चलिए हम लोग अब नोटिस देख लेते हैं, नोटिस में क्या-क्या दिया गया है। तो सबसे पहले ऑनलाइन डेट की बात करें तो देखिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है दो पाँच दो हज़ार तेईस से ऑनलाइन शुरू हो चुकी है और देख सकते हैं दो पाँच दो हज़ार तेईस से इकतीस पाँच दो हज़ार तेईस के बीच आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और last date for registration of online application जो है आपका वही इकतीस पाँच दो हज़ार तेईस तक आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा आप देख सकते हैं नीचे आते हैं तो पोस्ट वाइज यहाँ पे दिखाया गया है, टेक्नीशियन एस एन टी के लिए सैलरी दिखाई गई है पैंतीस हज़ार से एक लाख दस हज़ार रुपये तक की और कैटेगरी वाइज यहाँ पे सीटें दी गई है। हालांकि सीटें बहुत कम है लेकिन पोस्ट हाई प्रोफाइल है। तो यहाँ पे ITI वालों को मौका दिया गया है और जिन्होंने आईटीआई में इलेक्ट्रिशियन के ट्रेड से आईटीआई किया है या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर कंप्यूटर ऑपरेटर, तो वो आवेदन कर सकते हैं। अगर ये नहीं है तो अगर आपने डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स या एंड कम्युनिकेशन में कर रखा है डिप्लोमा, तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ एक्सपीरियंस भी मांगे गए हैं और यहाँ पे एज वगैरह देख, देख सकते हैं 20 से 40 साल तक भरने का मौका दिया गया है। आगे देखते हैं तो यहाँ पे नेक्स्ट पोस्ट जो है वो है जूनियर इंजीनियर एसएनटी के लिए, तो इसमें चालीस हज़ार से एक लाख पच्चीस हज़ार तक का सैलरी दी गया दिया गया है। इसमें डिप्लोमा बीई बी टेक वाले आवेदन कर सकते हैं और उम्र जो है 20 से 45 साल इसमें भी दिया गया है। अब नीचे आते हैं तो देखिए यहाँ पे नेक्स्ट पोस्ट जो है ये, ये आपका असिस्टेंट मैनेजर सिविल के लिए है, पचास हज़ार से एक लाख साठ हज़ार रुपये तक की सैलरी है। टोटल पोस्ट ग्यारह है, इसमें भी डिप्लोमा बीई बी टेक वालों को दिया गया है और जो ऊपर एज दिखाया गया था सेम टू सेम इसमें भी वही रहेगा। अब यहाँ आगे आते हैं तो नीचे आपका असिस्टेंट मैनेजर है, इसमें भी पचास हज़ार से लेकर एक लाख साठ हज़ार तक सैलरी है। डिप्लोमा बीई बी टेक वालों को मौका दिया गया है। असिस्टेंट मैनेजर ह्यूमन रिसोर्सेज के लिए एचआर के लिए देख सकते हैं पचास हज़ार से लेकर एक लाख साठ हज़ार रुपये तक की सैलरी दी जा रही है। इसमें ग्रेजुएट इन एनी डिसिप्लिन मांगा गया है, ठीक है, फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी एंड इसके साथ जो है एमबीए एचआर मांगा गया है या फिर एमएसडब्ल्यू होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं नीचे तो आपका जूनियर मैनेजर है, चालीस हज़ार से लेकर एक लाख चालीस हज़ार तक की सैलरी है सिविल में। अब इसमें भी डिप्लोमा एंड या फिर बीई बी टेक वाले आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पे लास्ट में जो है जूनियर मैनेजर का इलेक्ट्रिकल का चालीस हज़ार से एक लाख चालीस हज़ार तक, इसमें भी डिप्लोमा बीई बी टेक वालों को मौका दिया गया है। और विस्तृत जानकारी के लिए दोस्तों मैं लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या फिर आप N H N H R C L के वेबसाइट पे आकर इसको डाउनलोड करके आप पूरा नोटिफिकेशन को पढ़ लीजिएगा। देखिए यहाँ पे N H R C L का मैं वेबसाइट आपको खोल के दिखा दे रहा हूँ। देखिए यहाँ पे N H R N H S R C L dot in पे जाकर आप यहाँ पे इसको ओपन करके करियर सेक्शन में जाकर सारा डिटेल देख सकते हैं, ऑनलाइन आवेदन भी कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप कहेंगे तो मैं आपको ऑनलाइन करके भी दिखा दूंगा नेक्स्ट वीडियो में। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, चैनल को Subscribe कर लीजिए। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।